में जोती सचार शंजीत क titre मिनि स्राशी 2004ा वर्षी फैल्ड ऺता रहा हूं शभी लोग के मन में विचार आया हुआ है कैसा रहेगा आपका परिवारिक जीवन कैसा रहेगा आपका दामपत्र जीवन कैसा रहेगा स्वास आपको जो है कुंडली में पढ़ने वाले विभिन रहो और नचप्त्रों की प्रभाव के चाल को देखते हुए मैं आपको विश्लेशन किया हैं और विश्लेशन करने के बाद आपको इस वीडियो के मादर से बताता हूँ मेश राशी वाले 2024 का पडिवारिक जीवन कैसा रहेगा उसको लेकर के पहले बताता हूँ आपको उसके बाद आगे बताओंगा इस साल आपके पडिवारिक जीवन में बड़ा संघर्ष करना पड़ेगा शुरुआत में तो ठीक ठक रहेगा गुरू आपका ठीक ठक शबीश हदस्य जो है मिल जुलकर के काम करेंगे, मिल जुलकर के तरह से परिवारिक समस्याओं में जो उत्पन होगा समस्या, उसको शमाधान करेंगे, बड़र स स्वास्त आपका ठीक नहीं रहेगा इस समय आप धड़e के सांथ काम करें तो बढीया रहेगा, शबीश समस्य तुम रहने वाला है बीच-बीच में भाईबवानों के तुछ सा तनाव बनेगा लेकिन फिर से ठीक ठाक हो जाएगा पडिवार में आपका मेश्राशी वाले को मांगली कार लोगा और आये भी आपका ठीक ठाक रहेगा इस साल पडिवारी जीवन में ब्योपार करने वाले क कारी झ्षत्र में 99 होने वाला है अधिकारी का जो है शहयोग मिलेगा शांत ही सहतर्मी भी जो है जो आपके साथ काम करने हैं उनका भी शहयोग बहुत बढ़िया मिलेगा आपके कार्ज को शराहा जाएगा पद्परतिष्ठा में भी बढ़ुत्री होगी पद्परतिष्ठ योग शान्ना करना पड़ेगा व्योपार ठीठ ठक नहीं रहेगा धन का लाब आते रहेगा लेकिन खर्च भी उतना ही बना रहेगा नया व्योपार करना चाहते हैं तो अप्रील के बाद नया दुकान खोलें आपके लिए मेश राशी वाले के लिए बनिया रहेगा काज को लेकर के बिवस्तता जो है आपका बढ़ जाएगी जो लोग नौकरी के लिए विदेश के यात्रा करना चाहते हैं उनका भी शक्तना जो है सकाड़ होगा आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा नौकरी और व्यपार में थोड़ीशी समस्या रहेगी मेश राशी द्वज आएगी छात्र को और संहर्श करना पड़ेगा थोड़ा तब जाके आपको मेनत का परिणाम बढ़िया मिलेगा आपके मन के रूप जो है शिक्षा नहीं मिलने के कारण आपके उपर जो थ्रोसा मायूशी बनेगी कैडियर के साथ आपका भात्य बढ़िया साथ दे रहा है जो लोग नवगणी कर रहे हैं और नए नवगणी के तयारी कर रहे हैं आपको प्रसंता बनेगी बर्स के उत्राद में जो है नवगणी को ले करके सचेत रहने की जरुत है इस समय जो है आपका आपको विश्वास में कमी मना रहेगा जितना चाहिए आपको confidence ओ नहीं मिल में स्रासीवाले दोहजार चॉवीश का प्रेम जीवन कहिशा है वो मैं बताता हूँ प्रेम जीवन की बात करते हैं तो ये प्रेम जीवन आपका अनुकूल नहीं रहेगा प्रेम समंध में रुकावट होगा बेवजा चके अतनाव बनेगा अभिवाहित को तो परसानी लेकिन अगर संभल के नहीं चलते हैं तो तकलिफ होगा लेकिन बर्स के उत्राद में अभिवाहिक के लिए रहेगा यानि मैं के बाद जो है प्रेम समंद बहुत ही उच्चिका हो जाएगा अपने प्रीतम के साथ भूमने का भी योग बन रहा है वेवाहिक कीवन में तो तना स्वास्त को लेकर सचेत होने की जववत है कहीं बार आपको शंक्रमन समंदित समस्या पैदा करेगा केतु के कारण कहीं तरह से समस्या पैदा करेगा आपके जीवन में बर्स के स्वात में मांसिक तनाव तथा ब्लड प्रेसर से समंदित बिमारी आपको परसान करेगा आप बड़े बीमारी से परसान नहीं हैंगे छोटे-छोटे बीमारी आपको परसान करेगा बड़स के अंतिम में जो है साल के अंतिम में अगस्त के बाद आख के समंदित आपका समस्या रहेगा वो उस समय के बाद ठीक हो जाएगा ज्यादा परसानी नहीं करेगा लग्की नंबर का पाठ करिएगा बहुत उत्तम रहेगा बहुत लबकारी रहेगा सांथ में गनेश्ची का पूजन करेंगे तो आपके लिए बनिया है काले कुत्ते का भोजन कराएं बढ़िया फैदा होगा राहू जो है तकलीफ करेगा जो दूसरे बाव में बैठा हो परसानी करेगा वह अब ठीक तक हो जाए गड़ा हुक कानों तब तक जय बाता देव प्रभातकाबर.com विश्वास्वही रवतार नई